हेलो गाइस, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। सो गाइस, अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखना और जिसने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया guys, please subscribe my channel for latest share market video. आप मेरे Telegram चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहाँ पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइस, हम इस वीडियो में बात करेंगे एक, एक फार्मास्यूटिकल कंपनी की नहीं, दो फार्मास्यूटिकल कंपनियों की बात करेंगे, एस्ट्राजेनेका और एक और कंपनी है उसका नाम भी मैं बताऊंगा। उससे पहले हम एस्ट्राजेनेका की जो एस्ट्राजेनेका फार्मा इंडिया लिमिटेड जो फार्मा कंपनी है उसकी बात कर लेते हैं। सो गाइस, इसकी बात करें तो इसका बावन वीक हाई है वो four, four thousand nine hundred seventy है और लो की बात करें तो अठारह सौ पिचासी रुपये है और एट प्रेजेंट सिर्फ आपको छियालीस, सवा छियालीस सौ रुपये के आसपास इसका फ्लक्चुएशन आपको मार्केट में मिल रहा है। सो गाइस, आज मॉर्निंग की बात करें तो गाइस प्लस में था, ऑब्वियसली प्लस में था और काफ़ी अच्छा प्लस था, इवन हंड्रेड पॉइंट के आसपास ये प्लस गया था। सो गाइस, इसके मैक्सिमम की बात करें जो कि मैक्सिमम ओवरऑल जो इसका बावन वीक हाई है वही इसका मैक्सिमम और काफ़ी अच्छी कंडीशन में एट प्रेजेंट। और बड़ी न्यूज़ क्या है इसकी, इससे रिलेटेड वो मैं बता दूं। तो गाइस, बड़ी न्यूज़ ये है कि जो इसकी वैक्सीन का अप्रूवल मिल चुका है, जो कि यूके गवर्नमेंट ने इसको अप्रूवल दे दिया है। ये देखिए, UK hails significant moment as Oxford COVID nineteen vaccine gets green light, जो कि काफ़ी बड़ी न्यूज़ है ये AstraZeneca share jump following vaccine approval, जो कि वैक्सीन का अप्रूवल मिल चुका है यूके गवर्नमेंट से, जो कि ये जो कि फाइजर और एक मॉडर्ना के बाद ये तीसरी वैक्सीन है जिसको अप्रूवल मिल चुका है। सो गाइस, ये देखिए, AstraZeneca share were among the leader on, on the FTSE in early trading on Wednesday as Britain become the first country to approve the Oxford COVID-19 vaccine for widespread use. Uh, markets uh, welcomed the news and boosting the share price as nations continue to struggle to uh, contain case numbers, uh, hampered uh, further by new and highly uh, contagious uh, variants uh, first uh, found in the UK. जो कि ऑक्सफोर्ड जो यूनिवर्सिटी है ऑक्सफोर्ड, इसको इसकी रिसर्च में लगा हुआ था कोविड, जो कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन में, जिसको अप्रूवल मिल चुका है, जो कि रिलेटेड है एस्ट्राजेनेका से। सो गाइज, इसकी अगर ये न्यूज़ हर जगह फ्लैश हुई थी, कल की ही न्यूज़ है। AstraZeneca stock jumps after the UK authorise emergency use of its vaccine which is which it created the with Oxford University, जो कि काफ़ी अच्छी न्यूज़ है ये एस्ट्राजेनेका को लेके। जो कि ये देखिए, अगर इसके कुछ पॉइंट्स देखें जो कि एस्ट्राजेनेका से रिलेटेड, जो कि कल जो न्यूज़ फ्लैश हुई थी और share price है वो काफ़ी ऊपर चला गया था। AstraZeneca stock rose on Wednesday after the UK authorized the vaccine it's created the with Oxford University. It is the second vaccine authorized for emergency use in the UK after Pfizer and BioNTech. BioNTech जो कि फाइजर और बायोनटेक उस, उससे पहले ऑलरेडी इमरजेंसी यूज़ के लिए यूके में यूज़ होती थी और सेकंड जो ऑथराइज जो वैक्सीन है वो है एस्ट्राजेनेका की ऑक्सफोर्ड वाल जो उस पर रिसर्च लगा जो एस्ट्राजेनेका वैक्सीन है वो उसको ऑलरेडी यूके से अप्रूवल मिल चुका है। AstraZeneca vaccine is easily to store and requires standard refrigeration other COVID nineteen shots needs cold storage. तो गाइज ज़्यादा जो नॉर्मल जो इसका स्टैंडर्ड रेफ्रिजरेशन है उसमें ये काम करेगा, उसकी स्टोरेज स्टैंडर्ड रेफ्रिजरेशन में कर सकते हैं। One chief market strategized strategist said this less cumbersome uh, cumbersome logistical needs could help the vaccine and uh, further UK restrictions. So guys normal जो इसका जो रेफ्रिजरेशन का जो टेम्परेचर है, जो स्टैंडर्ड टेम्परेचर है उसमें भी स्टोर कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी बात है, अच्छी बात है ये कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को लेके, जो कि एस्ट्राजेनेका की जो वैक्सीन है उसको लेके जिसको यूके से अप्रूवल मिल चुका है। सो गाइज ये न्यूज़ हर जगह फ्लैश हो रही है और काफ़ी बड़ी न्यूज़ है ये एस्ट्राजेनेका जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को लेके को UK approve Oxford AstraZeneca vaccine, जो कि काफ़ी अच्छी न्यूज़ है ये ये कोविड नाइन्टीन वैक्सीन को लेके, जिसकी वजह से कल share price काफ़ी ऊपर गया था। ये देखिए वो Wockhardt share surges today as UK approves Oxford COVID nineteen COVID vaccine. तो Wockhardt का इसका रिलेशन क्या है इसके साथ वो भी मैं बताऊंगा कि क्या रिलेशन है ये। उससे पहले हम इस कंपनी के बारे में जान लेते हैं। Wockhardt लिमिटेड जो कि फार्मास्यूटिकल कंपनी है, और आज की बात करें तो पाँच सौ उनहत्तर रुपये अस्सी पैसे आज इसका हाई है। लो की बात करें तो गाइस पाँच सौ छियालीस रुपये इसका लो है। बावन वीक लो की बात करें एक सौ छियालीस रुपये है, और बावन वीक हाई की बात करें पाँच सौ उनहत्तर रुपये अस्सी पैसे, जो कि आज ही इसने क्रैक किया है। तो मैक्सिमम की बात कर लेते हैं गाइस। तो मैक्सिमम की बात करें तो गाइस किसी टाइम पर ये बहुत बड़ा शेयर हुआ करता था, इवन दो हज़ार रुपये के आसपास, दो हज़ार से भी ऊपर का शेयर हुआ करता था दो हज़ार तेरह में, और एट प्रेजेंट सिर्फ और सिर्फ साढ़े पाँच सौ रुपये के आसपास इसका फ्लक्चुएशन आपको मार्केट में मिल रहा है। सो गाइस आप अभी एक, एक आपके दिमाग में ये चीज़ें होंगी ऑफ कोर्स कि इसका Wockhardt और एस्ट्राजेनेका का रिलेशन क्या है। तो वो रिलेशन मैं बता दूं कि एक न्यूज़ आई थी जो कि फ्लैश हुई थी, ये न्यूज़ है देखिए, जो कि इसने Wockhardt in talks with the number of vaccine manufacturer, काफ़ी सारे वैक्सीन मैन्युफैक्चरर से Wockhardt बात कर रहा था, जिसमें से एक जो एस्ट्राजेनेका से भी बात कर रहा था, जिसको अभी अप्रूवल भी मिल चुका है यूके गवर्नमेंट से। ये देखिए, Indian drug maker Wockhardt Limited has entered into an agreement with the UK government to supply COVID nineteen vaccine. Doctor Habil खो-, Khoraki, Khorakiwala founder chairman Wockhardt on partnership with the UK government, India's farm, pharma sector and more. Uh, on Wockhardt partnership with the UK government for COVID-19 vaccine. UK government के साथ इसने पार्टनरशिप की थी और ये जो वैक्सीन है जो, AstraZeneca, वो यूके की वैक्सीन है, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की वैक्सीन है। We are happy, we are very happy to announce that the UK Prime Minister, uh, Boris Johnson, uh, visited our Wockhardt UK manufacturing facilities at Wrexham, Wrexham for understanding Wockhardt's uh, approach towards manufacturing of COVID-19 vaccine, sorry, COVID-10 vaccine. Uh, Wockhardt has been in the, uh, UK for more than 20 years and employs more than 400 people. The UK government will, uh, manufacture up to 350 million doses of vaccine per year to begin with. Uh, it will be, uh, for AstraZeneca Oxford vaccine, uh, first, which will be founded by others, uh, other vaccine con-, uh, contracted by the UK government. Uh, both in the UK and in India, Wockhardt has the capacity of manufa-, to manufacture vaccine. Existing vaccine man-, manufacturing capacity can be ramped up, uh, very quickly globally. Over 15 million doses of vaccine are required, and the current capacity world, worldwide is 5 to 6 million doses, making vaccine available quickly in emerging, uh, markets will be challenged. Wockhardt is, uh, prepared to play its social role in this respect. So guys, ये जो अभी जो इसकी पार्टनरशिप हुई थी, जो कि एक दिसंबर की न्यूज़ है, जो कि, अ, जो कि उससे रिलेट करती है AstraZeneca जो अभी वैक्सीन है, जो AstraZeneca ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी की जो वैक्सीन है उससे रिलेटेड। सो गाइज, हम इन दोनों के हम रिजल्ट की बात कर लेते हैं कि इसका फाइनेंशियल कैसा है। Wockhardt की बात करें तो गाइज इसके Wockhardt की ये देखिए जो इसका फर्स्ट क्वार्टर है करंट फाइनेंशियल ईयर का वो ज़बरदस्त था, इवन काफ़ी अच्छा प्रॉफिट इसमें इसने अर्न किया था। सेकंड क्वार्टर की बात करें तो गाइज कंपनी लॉस में चली गई थी, बट अभी जो, जो करंट जो क्वार्टर है उसमें अगर इसकी जो अगर AstraZeneca की अभी, अ, इसको अप्रूवल मिला है यूके गवर्नमेंट से, तो ऑब्वियसली इसकी वैक्सीन की जो सेल होगी वो काफ़ी अच्छी खासी होगी। इवन कंपनी, कंपनी काफ़ी अच्छा काम कर रही है, नो डाउट काफ़ी स्ट्रॉन्ग पोजीशन पर है। सो गाइस, इसके डिविडेंड की बात करें 2016 के बाद इसने कुछ भी डिविडेंड नहीं दिया अपने शेयर होल्डर को। इवन share price की बात करें तो इसका बावन वीक लो मैंने आपको दिखाया था कि एक सौ अड़तालीस रुपये के आसपास इसका बावन वीक लो था। अगर इसके, अ, पैरेलली हम AstraZeneca की बात करें तो AstraZeneca की बात करें तो गाइज ये देखिए इसका फाइनेंशियल देखें तो ज़बरदस्त फाइनेंशियल है गाइज। इसका फर्स्ट क्वार्टर है वो टोटली प्रॉफिट में, सेकंड क्वार्टर की बात करें तो इसका प्रॉफिट इंक्रीज हुआ था और अराउंड डबल के आसपास इसका प्रॉफिट इंक्रीज हुआ था सेकंड क्वार्टर में, अगर क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करें तो। गाइस इसके हम डिविडेंड की बात करें तो 2019 में भी इसने डिविडेंड दिया था, 20 में भी इसने डिविडेंड दिया था अपने शेयर होल्डर को interim dividend. So guys overall काफ़ी अच्छी कंपनी है और ऑब्वियसली कोविड नाइन्टीन वैक्सीन का अप्रूवल तो इसको यूके गवर्नमेंट से मिल ही चुका है, जो कि काफ़ी बड़ी न्यूज़ है एस्ट्राजेनेका को लेके। So thanks lot for watching this video. So please take care, please like, comment, share and subscribe. Thank you, take care.